हेलो दोस्तों, आप सब लोगों को मोस्ट welcome. आज के वीडियो क्लास में हम आप लोगों को सेट रिलेशन और फंक्शन पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहे हैं, जो कि विभिन्न एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही अनिवार्य है। इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम आप लोगों को बताएंगे, इसे आप लोग ध्यानपूर्वक समझें और अपने इष्ट मित्रों को भी बताएं। देखें, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है। P minus Q union Q minus P union P intersection Q का मान क्या होगा? तो ये क्वेश्चन है, इसे हम आप लोगों को वेन डायग्राम के माध्यम से बताएंगे, जो कि विद इन टेन सेकंड में आप लोग कर सकेंगे। तो देखिए, वेन डायग्राम के लिए दो सर्किल बनाते हैं इस प्रकार से, दोनों जैसे कट कर रहे हैं तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट होता है, आप लोग जानते हो, यहाँ पे इंटरसेक्शन होता है। ये पी सेट है और ये क्यू सेट है। तो यहाँ P minus Q, P minus मतलब होता है P में एलिमेंट होना चाहिए लेकिन Q में एलिमेंट ना होना चाहिए। Q यहाँ से यहाँ तक पूरा माना जाएगा तो Q नहीं होना चाहिए, इसका मतलब P में हो तो P कहाँ तक होगा, यहाँ तक ये होगा, ये वाला, ये जो है P minus Q होगा, ठीक। फिर इसमें Q minus P, Q में माने Q में हो लेकिन P में ना हो, P यहाँ तक माना जाएगा, इधर P का है तो केवल Q में हो तो कौन सा होगा, Q में या, ये वाला एलिमेंट होगा, यहाँ तक Q के एलिमेंट होंगे, इसको खड़ी लाइन से बता रहे हैं, ठीक है। ये Q का है, Q minus P का है। और P intersection Q, P inter जो दोनों में कॉमन हो, उभयनिष्ठ हो, कोई इंटरसेक्शन होता है, दोनों में कॉमन हो तो ये कॉमन वाला पॉइंट जो दोनों सर्किल कट कर रहा है, ये क्या चीज़ है, ये लाइन यहाँ पर जो दोनों कट कर रहा है, ये क्या चीज़ है, P intersection Q है। तो ये भाग P, ये P minus Q का है, इधर वाला भाग Q minus P का है, और बीच वाला भाग है P intersection Q का है। तो तीनों में यूनियन बताना है, तो दोनों संग, यानी तीनों से लेकर चलना, सभी को मिलाना है। तो ये भाग प्लस ये भाग प्लस ये भाग, जब सभी भाग मिल जाएंगे तो स्टूडेंट किसके बराबर, पूरा यहां से लेके यहां तक को क्या कहते हैं, ए पी यूनियन क्यू। अगर ए बी होता तो ए यूनियन बी कहते, अब पी क्यू में है तो इसका हो जाएगा यहां से यहां तक पी यूनियन क्यू, इसका मतलब इसके पूरा मान कितना हो जाएगा, हो जाएगा पी यूनियन क्यू, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। पूरे के मान जो है कितना होगा, पी यूनियन क्यू, ठीक है। ये हमारा अगला क्वेश्चन देखें, यदि एफ एक्स प्लस एक बटे एक्स बराबर एक्स स्क्वायर प्लस एक बटे एक्स स्क्वायर हो तो एफ एक्स का मान क्या होगा, ये बताना है। तो स्टूडेंट देखें, एक्स प्लस एक बटे एक्स को अगर हम पुट कर लें तो सही रहेगा, तो उसमें वर्क करके चीज निकाल लेंगे तो एफ एक्स का मान निकाल आएगा। तो यहाँ लिखते हैं लेट, लेट एक्स प्लस एक बटा x is equal to, is equal to, is equal to T, हैं इज इक्वल टू टी हो जाएगा। तो इसका हम स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, जब स्क्वायर करेंगे तो इसको स्क्वायर कर देते हैं, यहाँ भी स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना होगा यक्स का स्क्वायर प्लस एक बटा यक्स का square plus two A B, two A में यक्स है, बी में एक बटे से कट जाएगा, इज इक्वल टू टी का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसके बाद इसको पक्षांतर करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस एक बटा यक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा। तो ये मान हम यहाँ पर रख देंगे, इसलिए एफ टी, क्योंकि यक्स प्लस एक बटे उसको टी मान लिया है, तो एफ टी बराबर ये मान कितने टी स्क्वायर माइनस टू के बराबर है, तो टी स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा। अब टी के स्थान में यक्स रख देंगे क्योंकि यक्स का मान पूछ रहा है, इसलिए एफ एक्स बराबर हो जाएगा यक्स स्क्वायर माइनस टू। तो एफ एक्स का मान कितना हो जाएगा, यक्स स्क्वायर माइनस टू, ये इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में जो भी नंबर पे हो उसमें आप गोला भरेंगे। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आ रही बात ये? तो इस प्रकार से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा में जरूर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। यदि नंबर ऑफ यू, यू माने यूनिवर्सल सेट, सार्वत्रिक समुच्चय, जो बहुत बड़ा समुच्चय को सार्वत्रिक कहते हैं, जो उसमें समुच्चय में सबसे बड़ा समुच्चय हो वो सेवन हंड्रेड सात सौ है। नंबर ऑफ माने ए सेट है उसकी संख्या दो सौ है, बी एक सेट है समुच्चय है उसमें संख्या तीन सौ है, ए इंटरसेक्शन बी की संख्या नंबर सौ है, तो number of A dash intersection B dash का मान क्या हो। डैश जानते हो, जैसे कंप्लीमेंट से पूरक कहते हैं, हैं, उसका मान बताना है। तो स्टूडेंट इसका मान बताने के लिए सबसे पहले आप डिमार्गन प्रमेय जानते हैं, डिमार्गन प्रमेय का उपयोग करते हैं, तो लिख देता हूं De Morgan rule. De Morgan rule ये क्या कहलाता है कि अगर ए यूनियन बी का कंप्लीमेंट है, ये होता है ए का कंप्लीमेंट इंटरसेक्शन बी का कंप्लीमेंट, यानी यूनियन इंटरसेक्शन में हो जाता है। अगर इंटरसेक्शन होता तो वो यूनियन में हो जाता है, ये डिमार्गन रूल में आता है। तो उसकी संख्या है तो नंबर लगा देंगे, अगर इसमें एन नंबर लगा देंगे तो एन, एन यहाँ लिख देंगे, नंबर ऑफ ऐसे कर देंगे, ठीक, number of A dash intersection B dash ही हो जाएगा। तो हमें ये चीज़ लेके चलना है, तो हम इसको सबसे पहले हम लिखेंगे number of A dash intersection B dash is equal to number of A union B का होल डैश हो जाएगा। कंप्लीमेंट, और कंप्लीमेंट का मतलब होता है कि जिसका कंप्लीमेंट निकालना हो उसमें ना हो एलिमेंट, हो फिर किसमें, यूनिवर्सल सेट में हो, तो universal set number of U है, तो इसका मतलब हो जाएगा number of U minus number of A union B, माने यूनिवर्सल सेट में हो लेकिन ए यूनियन बी में ना हो, ये इसका डैश का मतलब होता है। ये लिख दिया। अब नंबर ऑफ यू में कितना है, सात सौ है, और number of A union B, आप इसमें ए यूनियन बी की डिफिनेशन से आप जानते हैं, वो लिख देंगे पहले, तो नंबर ऑफ यू इसको लिखे देते हैं इस प्रकार, माइनस इसके परिभाषा क्या होता है, number of A क्वेश्चन कर देते हैं, plus number of B minus number of number of A intersection B होता है, इस प्रकार। अब इसे मान भर दीजिए कि नंबर ऑफ ए कितने, सेवन हंड्रेड है, ठीक है। क्वेश्चन कर देता हूँ, नंबर ऑफ ए दो सौ है, नंबर ऑफ बी तीन सौ है, और नंबर ऑफ ए इंटरसेक्शन सौ है, ये लिख दिया, ठीक। तो कितना हो जाएगा, सेवन हंड्रेड माइनस तीन दो पाँच सौ, सौ घट जाएगा यानी चार सौ, तो सात सौ में चार सौ घट जा देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ। ये इसका आंसर हो जाएगा number of A dash intersection B dash, ठीक है। Complement of A dash intersection B dash की संख्या तीन सौ होगी, ये इसका आंसर होगा, ठीक है स्टूडेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। यदि फलन एफ एक्स, फलन है F x equal to nine minus x square का अंडर रूट का रेंज यानी परास क्या होगा, परास बताना है इसमें। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में आता है, इसलिए आप लोग ध्यान से समझें। तो स्टूडेंट परास बताना है, तो ये एफ एक्स है, इसको जैसे जानते हैं, इसको वाई कहते हैं, तो इसको हम वाई लिख देते हैं, वाई बराबर कितना होगा, नाइन माइनस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट, ठीक। अब इसका हम स्क्वायर कर देते हैं, वर्ग कर देंगे तो जब स्क्वायर करेंगे तो वाई स्क्वायर रूट हट जाएगा, नाइन माइनस एक्स स्क्वायर। अब एक्स के पक्षांतर कर लेंगे तो हो जाएगा x square plus y square बराबर नाइन। तो इसमें देखिए किसका इक्वेशन है, सर्किल का इक्वेशन है, जिसकी रेडियस तीन हो जाएगी, क्योंकि तीन का वर्ग नौ होता है, तो ये सर्किल का इक्वेशन है। तो सबसे पहले हम सर्किल बनाते हैं, आपको समझाने के लिए बता रहे हैं, विद इन बता रहे हैं, बाकी विद इन टेन सेकंड में आप लोग इसको कर लोगे। तो पूरा सर्किल बनाए दे रहे हैं इस प्रकार, देखिए ऐसे, ये सेंटर हो गया, मूल बिंदु हो गया, रेडियस कितनी है, तीन है, ये भी तीन हो गया, इधर भी तीन होगा, ये हो तीन हो जाएगा, ऊपर भी रेडियस तीन, नीचे भी रेडियस तीन है, तीन तीन का रेडियस हो जाएगी, सर्किल हो गया। अब आप इसका देखिए, सबसे पहले रेंज बताने से हम डोमेन बताते हैं आप लोगों को। देखिए स्टूडेंट, डोमेन ये कहाँ से कहाँ तक एक्स अक्ष में वेरी कर रहा है, एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है। जैसे जानते हैं डोमेन जिसको हम लोग प्रांत कहते हैं वो एक्स अक्ष में मान होता है, और जो परास होता है जिसको हम लोग रेंज कहते हैं इंग्लिश में, वो वाई अक्ष का मान होता है। तो डोमेन जिसको प्रांत है वो एक्स में जहां से जहां तक जा रहा हो वो मान होता है प्रांत। तो यहाँ देखिए ये माइनस तीन कहलाएगा, चूंकि मूल बिंदु के बाईं ओर है तो माइनस तीन है, और राइट में प्लस तीन है, तो इसका जो डोमेन अगर पूछा जाए तो माइनस तीन से प्लस तीन तक इसका प्रांत हो जाएगा, है ना, ये हो जाएगा। लेकिन परिसर जो कि यहाँ परिसर पूछा जा रहा है, परिसर देखें, परिसर तो हमेशा वाई में अक्ष में होता है, वाई में मान होता है, वाई एक्सिस का मान। तो स्टूडेंट देखिए इसमें ध्यान दीजिए, ये रूट लगा, प्रश्न में ही रूट लगा हुआ है। जब किसी फलन के में प्रारंभ में शुरुआत में ही रूट लग जाए तो इसका मतलब होता है उसका मान हमेशा पॉजिटिव होगा। I F S को वाई कहते हैं, इसका मतलब जो वाई का मान होगा क्या होगा, पॉजिटिव प्लस होगा, क्योंकि बेसिक स्क्वायर रूट अगर प्रारंभ में स्वयं प्रश्न में ही रूट लगा हुआ हो, इसका मतलब वहां से स्पष्ट होता है जो वाई का मान होगा वो धनात्मक होगा, ऋणात्मक वाला नहीं लेना होता है।
ये इसकी मूलभूत डिफिनीशन होती है रूट की। तो ये इस कारण से जो y का मान होगा पॉजिटिव होगा, तो पॉजिटिव कहाँ से होगा, ये मूल बिंदु से ऊपर की ओर होगा, नीचे की ओर नहीं होगा। इसलिए स्टूडेंट ये कट जाएगा, ये वाला भाग काट देंगे। तो कौन कैसा होगा मान इसका, इसका किस पर ग्राफ बनेगा, ग्राफ ऐसे बनेगा। ये देखिए ये मूल बिंदु है, ये स्टूडेंट ये कितना त्रिज्या है, ये त्रिज्या तीन के बराबर हो जाएगी। ठीक है, इस प्रकार से इसका मतलब जो रेट रेंज पूछा जाएगा वो कहाँ से कहाँ होगा, जीरो से लेकर के तीन तक होगा। और जीरो भी सम्मिलित होगा इसलिए क्लोज इंटरवल अधिकतम तीन तक जाएगा, तीन तीन, तो यही स्टूडेंट्स का रेंज होगा। ठीक, रेंज इक्वल टू जीरो से थ्री। और निगेटिव वाला पोर्शन नहीं होगा, क्योंकि देख लीजिए कि ये कट जाए, कट क्यों जा रहा है, क्योंकि रूट में है, बेसिक स्क्वायर रूट है, बेसिक स्क्वायर निगेटिव नहीं होता। अगर हम माइनस नीचे नहीं लेंगे, नहीं, नहीं तो गलत हो जाएगा। जब, जब रूट रहेगा, अगर रूट ना लगा होता तब नीचे से ऊपर तक जाता, माइनस तीन से प्लस तीन तक हो जाता। ठीक है, इस प्रकार से देखिए, तो इस प्रकार इसका रेंज जो होगा क्या हो गया, जीरो से तीन, ना कि माइनस तीन से प्लस तीन। जबकि डोमेन क्या होगा, डोमेन कहा जाए तो डोमेन भी लिखे दे रहे हैं, इसका डोमेन, इसका जो डोमेन होगा वो माइनस थ्री से प्लस थ्री हो जाएगा। डोमेन हो जाएगा पूरा, लेकिन रेंज जो है जीरो से तीन होगा, क्योंकि बेसिक स्क्वायर रूट लगा है वो ऑलरेडी पॉजिटिव नंबर होता है। ध्यान दीजिएगा, जब कभी स्क्वायर रूट लगा हो तो पॉजिटिव लेंगे, निगेटिव नहीं लेंगे, इसलिए नीचे वाला भाग कट जाएगा। ठीक है, अगला देखिए question number thirty three, function f x बराबर one upon under root mod of x minus x का डोमेन यानी प्रांत ज्ञात करना है यहाँ पर। इसको देखिए, रूट में है स्टूडेंट और डिनोमिनेटर में है, तो आप जानते हो डिनोमिनेटर में कभी जीरो नहीं होना चाहिए, और रूट है तो जीरो से हम सदैव बड़ा होना चाहिए, नहीं इमेजरी हो जाएगा, काल्पनिक हो जाएगा। इसका मतलब इसमें क्या होना चाहिए, रूट एक्स माइनस एक्स, ये हो जाएगा mod of x minus x जो है इस सदैव जो है जीरो से बड़ा होना चाहिए, उसी के लिए फलन परिभाषित है, अन्यथा परिभाषित नहीं होगा। इक्वल लगा देंगे तो परिभाषित नहीं होगा, कि इन्फिनिटी होगा, हो जाएगा। अब इसको पक्षांतर करेंगे, then implies x का मॉड ग्रेटर देन एक्स हो जाएगा। ठीक, ये हो जाएगा, उधर कर दिए तो। अब ये इस, इस माने इनइक्वालिटी के लिए, असामिका के लिए यक्स के मान क्या रखा जाए, क्योंकि यक्स का मान ही तो प्रांत होता है, तो यक्स का मान क्या रखा जाए जिससे ये इनइक्वालिटी संतुष्ट हो जाए। तो स्टूडेंट देखें, अगर हम यक्स के मान निगेटिव रख दें, मतलब हम यक्स के सामने ऋण यक्स रख दें, माइनस यक्स रख देते हैं, अगर माइनस रख देते हैं तो ग्रेटर देन माइनस एक्स इधर भी हो जाएगा। ठीक है, तो ये माइनस एक्स का मॉड है तो क्या हो, एक्स हो जाएगा, ग्रेटर देन माइनस एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसका मतलब क्या हुआ, एक्स जो है ऋण एक्स से तो बड़ा होगा, इसका मतलब ये इनइक्वालिटी ऋणात्मक के लिए संतुष्ट हो रही है।
अब जैसे हमने एक्स, आप गिनती कोई लिख दीजिए, जैसे माइनस एक, आप माइनस एक ले दीजिए, तो माइनस एक का मॉड ग्रेटर देन माइनस एक, तो माइनस एक का मॉड, मॉड तो हमेशा पॉजिटिव दे देता है, तो ये वन हो जाएगा, one greater than minus one, इसका मतलब वन जो है तो माइनस वन से बड़ा होगा, ठीक है। और लेकिन अगर हम जीरो रख दें इसमें, जीरो, तो जीरो का मॉड, जीरो का मॉड ग्रेटर देन जीरो, तो जीरो का मॉड जीरो होगा। क्या जीरो जीरो से बड़ा हो सकता है? नहीं, ये गलत होगा, ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए जीरो नहीं ले सकते। तो अच्छा, अगर प्लस ले लेंगे, एक प्लस बता दें आपको, इसी में प्लस बता दें, अगर हम प्लस दो ले लें तो प्लस दो ले देते हैं, दो ग्रेटर देन दो, क्या दो दो से बड़ा हो सकता है? ये भी गलत है। इसका मतलब पॉजिटिव और जीरो दोनों के लिए मान नहीं है, ये केवल निगेटिव के लिए ये इनइक्वलिटी संतुष्ट हो रही है। इसका मतलब है कि ये जो है सही होगा, कौन सा? X greater than minus x, किसके लिए संतुष्ट होगा? निगेटिव के लिए। इसका मतलब इसका जो प्रांत होगा, प्रांत जिसको हम लोग डोमेन कहते हैं, डोमेन है जो प्रांत है वो क्या हो जाएगा? निगेटिव नंबर। तो निगेटिव में कहाँ से माइनस इन्फिनिटी चलेगा, माइनस इन्फिनिटी से जीरो तक। अच्छा, जीरो नहीं ले सकते, बता दिया हो, इसलिए ओपन इंटरवल रहेगा, जीरो हटाना पड़ेगा। और इन्फिनिटी में तो ओपन हमेशा होता है, इसलिए इसका प्रांत क्या होगा? माइनस इन्फिनिटी से जीरो तक। तो ये बात समझ में आ गई आप लोगों के, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत अच्छा भी क्वेश्चन है। तो इसका प्रांत जो होगा माइनस इन्फिनिटी से जीरो होगा, ये आप लोग समझ गए होंगे। ना जीरो इसमें ले सकते ना पॉजिटिव ले सकते, निगेटिव नंबर के लिए संतुष्ट करेगा, ठीक है। अगला देखिए थर्टी फोर, यदि नंबर ऑफ ए फोर है, नंबर ऑफ बी माने एक कोई सेट है उसकी संख्या चार है, उसमें चार संख्या है, बी कोई सेट है उसकी संख्या छः है, तो एकाएकी फलनों की संख्या यानी number of one one function, नहीं वन वन फंक्शन की संख्या कितनी होगी ये बताना है आपको। तो देखिए इसको, इसको हम वेन डायग्राम से बताएं, माने डोमेन और कोडोमेन दो प्रकार के गोले बना लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस प्रकार से ये बना ले इस प्रकार से, तो ये ए सेट है और ये बी सेट है। तो इसमें ए सेट में चार एलिमेंट कोई भर दिया जाए, मान लीजिए चलिए एक्स वाई जेड यू हमने भर दिया, इसमें गिनती भर दें, चलिए ए बी सी डी भर, या वन गिनती भर देते हैं, one two three four five और सिक्स एलिमेंट, छः गिनती अब बी में है। ये हमारा डोमेन होता है, हाँ, ये हमारा कोडोमेन होता है, कोडोमेन, डोमेन और कोडोमेन, ठीक है, ये होता है। तो इसलिए वन वन के लिए ध्यान दें, एक का माने डोमेन के एक एलिमेंट का संबंध कोडोमेन से एक से ही होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए, एक से एक के दो से नहीं हो सकता, नहीं मेनी वन हो जाएगा। तो ध्यान दें ये जो पहला एलिमेंट है तो इसमें छह एलिमेंट है डोमेन कोडोमेन में बी में, तो पहले डोमेन के एक्स, एक एलिमेंट एक्स का संबंध छह में से क्यों ही हो सकता है, तो एक्स का संबंध कितने प्रकार से होता है, छह प्रकार से हो सकता है, तो यहाँ छह लिख देंगे।
तो एक एक्स का संबंध हो चुका कि वो कोई एक का हो, हो, हो गया किसी में। अब दूसरा जो वाई है जो इसमें संबंध हो चुका उसको छोड़ करके शेष पांच बचेगा, तभी तो एकाइकी माना जाएगा, नहीं एकाइकी नहीं होगा। तो शेष पांच में से कोई एक वाई का संबंध हो सकता है, तो गुणते पांच प्रकार से, तो दो एलिमेंट निकल गए। अब तीसरा जेड बचा, इस चार में से किसी एक से हो सकता है तो चार प्रकार से हो सकता है। फिर अगला यू है, तीन बचा हो, तीन में से किसी एक से हो सकता है तो तीन हो सकता है इस प्रकार से। तो इतने इसकी संख्या हो सकती है। इकाई की बताने के लिए सबसे अच्छा सरल तरीका यही है। इस पर करेंगे तो आप गलती नहीं कर पाएंगे, वरना वैसे सूत्र उसका होता है तो सूत्र से गलत हो जाता है, भूल जाता है, क्योंकि तमाम है रिफ्लेक्सिव की संख्या बताने, सिमेट्रिक की संख्या बताने के सूत्र, तो इक्विवेलेंट की संख्या बताने के सूत्र, तो इसलिए सब भूल जाएगा, इसलिए ये सब अच्छा है। तो छः पंच तीस, तीस चौके एक सौ बीस, एक सौ बीस तीन बारह छत्तीस, तीन सौ साठ हो जाएगा। ये इसकी इकाई की फलनों की संख्या कितनी होगी, तीन सौ साठ हो जाएगी। इसी को स्टूडेंट परमुटेशन से बता सकते हैं, क्रमचय से। वो कैसे, जैसे अधिकतम छह एलिमेंट हैं बी कोडोमेन में और उसमें लेना चार है, तो सीधे सिक्स पी फोर इस प्रकार के होंगे। ये है one one, number of one one बताने की संख्या, वो इकाई की फलनों की संख्या बताने का क्या तरीका है, सिक्स पी फोर। अच्छा, इसका फैक्टर आप लोग करें, वैसे तो आप क्या कहते हैं, छः का फैक्टोरियल डिवाइड बाय छः माइनस चार का चार का फैक्टोरियल, ऐसे करें चाहे इस प्रकार। देखिए सिक्स का फैक्टोरियल डिवाइड में सिक्स माइनस फोर का फैक्टोरियल, यानी छः का फैक्टोरियल छः में से चार गए दो का फैक्टोरियल। तब अब करेंगे छः गुणते पाँच गुणते चार गुणते तीन और गुणते दो में रोक दीजिए, बटे दो का फैक्टोरियल हो जाएगा, ये कट जाएगा, ये आ जाएगा, इसमें से भी तीन सौ साठ आ जाएगा, ठीक। लेकिन ये फैक्टोरियल ना करें, कंपटीशन में सब नहीं करना है, सीधे क्या करें, जो बड़ी संख्या है उसको पकड़ें और जो नीचे है उतने बार उसका फैक्टर कर डालें, बस यही समझिए। छः है चार है तो छः को चार बार फैक्टर कर दें घटते क्रम में, तो छः गुणते पाँच गुणते चार गुणते तीन, बस सबसे तरीका ये है, ना तो फैक्टोरियल लगा मत लगाइए, ठीक है, क्योंकि उसमें समय ज़्यादा खा जाएगा। तो छः पंच तीस, तीस एक सौ बीस, एक सौ बीस तरीक का तीन सौ साठ हो जाएगा। तो इसी प्रकार ध्यान दीजिएगा, तो इस प्रकार से नंबर ऑफ वन वन की संख्या ज्ञात हो जाएगी। आगे देखें, अगला क्वेश्चन है थर्टी फाइव, यदि एफ एक्स प्लस वन बराबर कितना है थ्री एक्स प्लस सेवन, तो एफ एक्स का मान क्या होगा। इसको देखिए, इसे भी बहुत ही इजी वे से एक्स प्लस वन को टी मान लीजिए, let x plus one is equal to t, तो यहां से एक्स का मान निकालिए, then implies x बराबर क्या हो जाएगा, टी माइनस वन हो जाएगा। अब यही मान यहाँ भर दीजिए तो कितना हो जाएगा, एफ एक्स प्लस वन में टी मान लिए तो टी हो जाएगा।
Is equal to three times of x के स्थान में क्या लिखेंगे, टी माइनस वन, तो लिखेंगे टी माइनस वन अब प्लस सेवन हो जाएगा। ठीक, तो ये कितना होगा, एफ टी, ये गुणा कर देंगे थ्री टी माइनस थ्री और प्लस सेवन, तो कितना हो जाएगा थ्री टी और सात में तीन घटाएं चार हो जाएगा। इसका एफ टी बराबर थ्री टी प्लस फोर, तो एफ एक्स पूछा जा रहा है तो टी के स्थान में आप एक्स रख देंगे। Therefore f x is equal to three x plus four, ये स्टूडेंट इसका आंसर हो जाएगा, ध्यान दें। ठीक, फिर इसका लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन देखें आप लोग, बहुत ही अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है जो कि विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आ चुके हैं। फलन एफ एक्स दिया हुआ है a to power x minus a to power minus x divide by a to power x plus a to power minus x का प्रतिलोम यानी इनवर्स ज्ञात करना, अर्थात एफ इनवर्स एक्स का मान क्या होगा, वही प्रतिलोम फलन क्या होगा, ये आपको बताना है। देखिए इसको स्टूडेंट, जैसे जानते हो इनवर्स निकालना होता है जब, तो यक्स को वाई के टर्म में ले चलते हैं। वैसे ये क्या है, एफ एक्स वाई है, ये वाई एक्स के टर्म में है, ये सब सब एक्स ही है, तो इसको हम यक्स को वाई के टर्म बनाएंगे। तो पहले बात तो सब जो एफ एक्स लिखा हुआ है उसको वाई मान लेंगे, ठीक, वाई मान लेंगे, ठीक, ये कर दिए, इसके एफ वाई मान लिया। अब ये जो निगेटिव है इसको नीचे लाके पॉजिटिव बनाएंगे, क्योंकि किसी कीमत पर यक्स को निकालना है, यक्स के मान को निकालना है, तभी इनवर्स बनेगा। तो ए टू पावर एक्स नीचे आएगा तो one upon a to power x divide by a to power x plus नीचे आएगा तो one upon a to power x हो जाएगा। अब इसी का एलसीएम लेंगे, लघुत्तम कर लेंगे, हल करेंगे तो ए टू पावर एक्स का होल स्क्वायर अर्थात ए टू पावर, हाँ इसलिए लिख सकते हैं ए टू पावर टू एक्स कर दीजिए, क्योंकि दो पावर पर पावर होता है तो आपस में मल्टीपल हो जाता है। माइनस वन डिवाइड बाई यहाँ भी करेंगे तो a to power two x हो जाएगा, अब प्लस वन हो जाएगा, और दोनों जो डिवाइड के ए टू पावर एक्स वाले हैं दोनों कट जाएंगे, ये वाई बराबर इतना हो गया। फिर इसके बाद हम इसको तिरछा गुणा कराएंगे, तिर्यक गुणा, क्योंकि एक्स का मान निकालना है तो तिर्यक गुणा कर दीजिए। तो गुणा करेंगे तो होगा कितना, a to power two x into y plus y is equal to a to power two x minus one, ठीक है, ये हुआ। इसके बाद हमें एक्स निकालना है तो ए, ए टू पावर जो टू एक्स वाले एक तरफ करेंगे और बाकी को एक तरफ करेंगे, तो ये इसको इधर ला लें तो प्लस बन जाए, तो वन प्लस वाई ये हो जाएगा, वन प्लस वाई, और ये उधर कर देते हैं, उसमें a to power two x common ले लेते हैं, कॉमन ले लिया तो यह वन माइनस वाई हो जाएगा। अब यहाँ से, अब यहाँ से हम यहाँ करते हैं तो इसमें ए टू पावर टू एक्स निकालते हैं, इसलिए a to power two x बराबर क्या हो जाएगा, one plus y divide by one minus वाई हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से स्टूडेंट यक्स को कैसे निकालें, ध्यान दें पावर में यक्स है तो पावर को गुणांक में पहले ला नीचे लाने के लिए क्या रूल है, लॉगरिथम करना, लॉग लगाएंगे, जब लॉग लेंगे तभी हल हो जाएगा। अब बेस यहाँ ए है तो ए बेस पर लेना पड़ेगा तभी ये ए कट पाएगा। तो taking logarithm both sides with respect, माने बेस क्या होगा, ए रहेगा, माने विथ रिस्पेक्ट टू ए कह सकते हैं, ए के बेस में, तो क्या हो जाएगा, टू एक्स पहले हो जाएगा और लाग ए बेस पर ए हो जाएगा। इसका मान जानते हो एक होता है, ठीक, is equal to log of a base पर one plus y divide by one minus y हो जाएगा, एस वाई। अब ये तो एक हो जाएगा तो टू एक्स बचा यहाँ से, है तो टू एक्स इसका मान एक हो गया, नहीं लिख रहे हैं, ये बचा कितना, लॉग ऑफ ए बेस पर one plus y divide by one minus y हो जाएगा। ठीक, इसको देखिए आगे टू से भाग कर दीजिए तो हो जाएगा x is equal to one upon two log of a base पर one plus y divide by one minus y हो जाएगा। और स्टूडेंट यक्स को क्या कहते हैं, यक्स को आप लोग जानते हो एफ इनवर्स वाई कहते हैं, है ना। ऐसा क्यों, क्योंकि आप यहाँ देखिए, क्योंकि जैसे जानते हो f x is equal to y है तो यक्स बराबर क्या निकलेगा, या फिर ऊपर उधर जाएगा तो इनवर्स बन जाएगा, तो एफ इनवर्स वाई नहीं हो जाएगा, इसलिए यक्स के स्थान में हमने क्या लिख दिया, एफ इनवर्स वाई लिख दिया। तो f inverse y is equal to one upon two log a base पर one plus y divide by one minus y हो गया। ये एफ इनवर्स वाई है, हमसे पूछा जा रहा है एफ इनवर्स एक्स, तो आप क्या करेंगे, वाई के स्थान में एक्स बैठा देंगे, इसलिए इसलिए हो जाएगा, इसलिए f inverse x is equal to क्या हो जाएगा, one by two log of a base पर one plus x divide by divide by one minus x. और लाग है तो इसमें माड भी लगा सकते हैं, क्योंकि लाग हमेशा पॉजिटिव में रहता है, निगेटिव का अपरिभाषित होता है, इस दृष्टि से एफ इनवर्स में इनवर्स प्रतिलोम फलन निकल आया, हाफ लॉग ए बेस पर वन प्लस एक्स बटे वन माइनस का मॉड। ये स्टूडेंट इसका आंसर हो गया। तो ये हमारा आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इसे आप लोग ध्यानपूर्वक समझे होंगे और हमारा ये विश्वास है, मानना है कि आप लोग ठीक से बात समझ में आई होगी। तो आप लोग इसको लास्ट तक देखा करें, ये विभिन्न कॉम्पिटिटिव और विभिन्न एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट आपको अगले वीडियो बताएंगे, पुनः आपसे कल मिलेंगे। Thank you.